नमस्कार, स्वागत है आपका MP News में। मैं हूं आपके साथ दिव्या विजयवर्गीय। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव को लेकर जहां पूरी तरीके से राजनीति का मैदान तैयार है, तो ऐसे में अब महाकुंभ का दौर भी तेज हो चला है। जी हां, लंबे समय से मध्य प्रदेश में बड़े-बड़े नेता और मंत्रियों का आना जाना लगा हुआ है। ऐसे में एक बार फिर 25 सितंबर भाजपा के लिए बड़ा दिन बनने वाला है। हम बताएंगे आपको कि क्यों 25 सितंबर भाजपा के लिए बड़ा दिन होगा और क्या कुछ खास होने वाला है। भाजपा ने दावा किया है कि 25 सितंबर को राजधानी भोपाल में भाजपा का विश्व का सबसे बड़ा महाकुंभ होने जा रहा है। जी हां, और सबसे बड़ी बात यह है कि पूरे प्रदेश के जितने भी बीजेपी के कार्यकर्ता हैं, सभी एक ही दिन, एक ही जगह पर, एक ही समय इकट्ठा होने वाले हैं। और खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह आ रहे हैं इस पूरे महाकुंभ का, का आयोजन करने के लिए और साथ ही अपने कार्यकर्ताओं को जीत का मंत्र देने के लिए पूरी बातचीत करेंगे। और इस बातचीत में हमारे साथ शामिल हो चुके हैं MP News के संवाददाता संदीप। संदीप, आपको क्या लग रहा है भाई, चुनाव नजदीक है और ऐसे में जहां कुछ समय पहले राहुल गांधी भी राजधानी भोपाल में जीत का मंत्र देकर गए थे, पीएम नरेंद्र मोदी कुछ समय पहले ही मध्य प्रदेश में आए थे, ऐसे में वापस से उनका ये दौरा कहीं ना कहीं बीजेपी के लिए एक बड़ा दिन माना जा रहा है 25 सितंबर।
जी हाँ, निश्चित तौर पर दिव्या जी मैं बताना चाहूँगा कि जैसे ही मध्य प्रदेश का विधानसभा चुनाव नज़दीक आने लगा है, वैसे ही राजधानी भोपाल तमाम राजनीतिक पार्टियों के लिए एक आकर्षण का केंद्र बन गई है और तमाम नेता जो हैं, तमाम दिग्गज नेता है जो राजधानी में राजधानी में अपनी सभाएं कर रहे हैं। ऐसे में अब भाजपा भी मिशन 2018 के मद्देनज़र राजधानी के जम्बूरी मैदान में, भोपाल के जम्बूरी मैदान में एक बड़ा महाकुंभ करने वाली है, जिसमें भाजपा के तमाम कार्यकर्ता, छोटे से लेकर बड़ा कार्यकर्ता, प्रदेश स्तर का कार्यकर्ता, संभाग स्तर का कार्यकर्ता, जिला स्तर का कार्यकर्ता, बूथ स्तर का, वार्ड स्तर का, तमाम तरह के सभी कार्यकर्ता वहां पर एकजुट होंगे। और ऐसे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह इस पूरे महाकुंभ में शामिल होकर नेताओं को और कार्यकर्ताओं को जीत का मंत्र देंगे और ये एक तरीके से मिशन 2018 का शंखनाद होगा और चुनाव नज़दीक आते ही भाजपा यहाँ पर अपनी शक्ति का प्रदर्शन भी करेगी।
बिल्कुल, तो शक्ति प्रदर्शन का एक बड़ा महाकुंभ राजधानी भोपाल में आयोजित होने जा रहा है, जिसको लेकर बीजेपी यानी कि भारतीय जनता पार्टी पूरी तरीके से तैयार है और एक भी मौका अपने हाथ से गंवाना नहीं चाहती है। ऐसे में संदीप, हाल ही में विपक्ष जो कि बैठा रहता है ताक लगाए कि क्या कुछ होने जा रहा है, जिस पर पलटवार और जिस पर जो है पूरी तरीके से मैदान संभालता हुआ कांग्रेस दल यहां पर दिखाई देता है। ऐसे में महाकुंभ को लेकर भी बड़ा बयान सामने आया है कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ का कि भाई ये जो पूरा जो पैसा लग रहा है ये कहीं ना कहीं गरीब और आदिवासियों का है। क्या लग रहा है आपको कि क्या इस तरीके का जो हथियार कांग्रेस ने अपने हाथ में पकड़ा है कि वो कहीं ना कहीं निशाना साधे बीजेपी पर, तो क्या आपको लगता है कि सत्ता पर काबिज हो पाएगी इस तरीके के हथियार को अपने हाथ में रखकर?
जी हाँ दिव्या जी, निश्चित तौर पर जिस तरीके से भाजपा अपनी चौथी पारी के लिए तमाम तरह के प्रयास कर रही है और एक महाकुंभ का आयोजन करने जा रही है, ऐसे में सत्ता वापसी की उम्मीद लगाए बैठी कांग्रेस भी कोई भी अपना मौका नहीं छोड़ने जा रही है और हर हर तरह के मुद्दे पर वह भाजपा पर अटैक करने पे लगी हुई है। ऐसे ही भाजपा के महाकुंभ को लेकर भी कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ ने निशाना साधा और उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि भाजपा ये जो आयोजन करने जा रही है महाकुंभ के नाम पर, यह यह एक राजनीतिक महाकुंभ है जिसमें जिसमें आम लोगों का, जनता का, प्रदेश की जनता का पैसा लगाया लगाया गया है। तो खास साफ तौर पर यह कहा जा सकता है कि कमलनाथ ने शिवराज सरकार पर निशाना साधा और उन्होंने यह भी स्पष्ट कहा है कि भाजपा के बड़े नेता मोदी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह की लोकप्रियता को दिखाने के लिए सरकारी पैसा इस पर लगाया जा रहा है और पूरा सरकारी तंत्र को इसमें झोंक दिया गया है। तो एक तरीके से कांग्रेस ने बड़ी प्रतिक्रिया दी जा, दी गई है और देखा जाए तो ये एक भाजपा का महाकुंभ है। ऐसे में का भाजपा के करीब 10 लाख कार्यकर्ताओं को इकट्ठा करने का टारगेट यहाँ पर है। तो एक तरीके से पूरा चुनावी माहौल यहाँ पर देखने को मिलेगा और भा, भाजपा है और भाजपा अपना पूरा शक्ति प्रदर्शन करेगी और शिवराज सरकार जो है इस पूरे महाकुंभ की तैयारी को लेकर फूंक फूंक कर कदम रखने रख रही है और ऐसे में वो कोई भी ऐसा मौका नहीं देना चाहती है जिससे कि विपक्ष को पलटवार करने का मौका मिले मिले।
बिल्कुल, पर फिर भी यहाँ पर विपक्ष जो है वो मौके अपने अपने से ही बनाता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि जैसे ही एक कदम बीजेपी बढ़ाती है तो कांग्रेस भी यहाँ पर अपनी पैनी नजरें बनाए हुए है कि आखिर किस तरीके से सत्ता पर काबिज हो, हो जा सके और साथ ही जनता को साधा जा सके। तो ऐसे में जिस तरीके से बयान सामने आ रहे हैं कांग्रेस के, तो देखने वाली बात होगी कि क्या जनता इससे जो है इन इन बातों में आ पाती है, क्या कहीं ना कहीं कांग्रेस के इन बयानों का कुछ भी असर जनता पर होता है। और वहीं अगर हम देखें तो बड़ा महाकुंभ यहाँ पर आयोजित होने जा रहा है। देखने वाली बात होगी कि कार्यकर्ताओं को किस तरीके से जीत का मंत्र मिलता है और किस तरीके से मोटिवेट होती है कार्यकर्ता बीजेपी के, क्योंकि 10 लाख कार्यकर्ताओं का वहां पर एक समय पर इकट्ठा होना कहीं ना कहीं शक्ति प्रदर्शन की ओर आकर्षित जो है वो करेगा, ऐसी संभावनाएं जो है वो जताई जा रही है। और वहीं यहां पर यह भी देखने वाली बात होगी कि क्या इस शक्ति प्रदर्शन के बाद में जनता पर भारतीय जनता पार्टी का कितना असर पड़ता है। संदीप, पूरी जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आगे भी ताजा तरीन खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, आप बने रहिए MP News के साथ। नमस्कार।